ओंदंदंदंबके नमा आपकी सामली में मिसंडर्साइणिंग भी हो सकती है तो थोड़ा सा इस बात का भी ख्याल रखें आप अच्छा लव और रिलेशनशिक पर आते हैं तो आज करी शाषी प्रेडिक्शन के हिसाब से यह साल आपके लिए मिला जुला साल रहेगा और गुड और बैज इवेंट्स निक्स इवेंट्स आपकी लव लाइफ को सराउंड करेंगे और साल का जो दूसरा हिस्टा है साल का जो सेकेंड पार्ट है यानि की आपरिल से जून का जो टाइम है वो आपके रिलेशनशिक के लिए अच्छा नहीं है मैरेज और इंगेजमेंट इस पीरियड में आप बिलकुल ना करें नेगेटिव थॉर्ट आपको आपकर अटाक कर सकते हैं तो आप प्लीज नेगेटिव थॉर्ट से बटें हो से के तो मेडिटेट करें पॉजिटिव एनरजी पॉजिटिव वाइप अपने आज पास क्रियेट करें लेकिन इसके बाद का जो पीरियड है लेटर हब जो पीरियड है उसके बाद जून के बाद सेटान इन सभी परेशानियों को आपकी दूर कर देगा और आपका जो लव रिलेशन है वो एमरिच होगा वो स्ट्रॉंग होगा और मजबूत बॉन्ड आपके बनेंगे आपके साथ अगर आप चाइल्ड के लिए प्लान कर रहे हैं तो सप्टमबर 2016 बेबी प्लानिंग के लिए बहुत अच्छा रहेगा लेकिन अगर आप सिंगल है तो आप अपना सोल में तो अगर आप धून रहे हैं तो आपको आपका पार्टनर मिल जाएगा प्रफिशन के लिए तो ये साल आपके लिए हापनिंग इवेंट लेकर आने वाला है दोस्तों और बिजनस यानि की विवताय में आपको अपने बिजनस को एक्सपेंड करने के लिए इंटरनेशनल बिजनस प्रपोजल्स मिलेंगे और सालरी पीपल अगर आप हैं जॉब में हैं तो आपको यूनिवर्सिटी में एडमिशन मिल जाएगा आपका फाइनिशल स्टेटस इंप्रूव होगा और ओवराल ये पूरा साल करियर के लिए और फाइनिशल चीजों के लिए गोल्जन इयर है दोस्तों तो बहुत अच्छा एसाल आपका बीचने वाला है फैमिली और सोशल ला आपके जो रिलेशन्स हैं आपकी फामिली के साथ आपके फिंट के साथ वो बहुत अच्छे रहेंगे और बहुत अच्छी बांडिंग आपके बीच में रहेगी आप नए दोस्त बनाएंगे सोशल एक्टिविटीज में भी आप इंवाल होंगे और यापके हेल्डी माइं आपके लिए लॉयल और सपोर्टिव रहेगी अपनी सामनी के साथ आप ट्रिप्स भी प्लान करेंगे हलाकि साल का जो पहला हिस्टा है फर्स हाफ जो पीरिड है वो आपके लव रिलेशन्शिप के लिए थोड़ा सा रफ रहने वाला है लेकिन चिंदा की बात नहीं है क्य लिए की बाद का जो पाई है साल का दूसरा जो हिस्ता है साल का उसमें आपके जो रेलेशन्शिंस हैं आपके बांड है आपके ने के साथ और आपके लिए वो अमेंजिंग पीरिएड होगा ट्रेवल पर आते हैं, ट्रेवल की बात करते हैं, तो साल 2016 आपको frequent trip के chances दलाएगा, आपको business trip के भी काफी मौकें मिलेंगे, newly married जो couple हैं, जिनकी अभी शादी हुई है, वो perfect romantic destination पर जाकर honeymoon enjoy करेंगे, अगर आप outside country settle हो रहे हैं, तो साल का जो starting part है, वो आपके लिए थोड़ा सा परिशानी वाला रहेगा, शुरू के पार्ट में थोड़ी से दिक्ट रहेगी, लेकिन later half part में आप stay और enjoy करेंगे, health की बात करते हैं, तो health के लिए साल आपके लिए उतना अच्छा नहीं है, पर physical stress और pressure की वज़े से आपकी health effect हो सकती है, क्योंकि आप पर hard work का और better perform करने का pressure रहेगा, आप बहुत जादा drink बिल्कुल ना करें, क्योंकि इससे आपके liver पर effect पढ़ेगा, और दोस्तों, it is advisable कि आप stress बिल्कुल ना लें, other activities में engage रहें, इसे होगा क्या, आप happy feel करेंगे और यह आपको relax feel भी देगा, अपने relationship को time दें, क्योंकि किसी ने बिल्कुल सही कहा है, कि वक्त हर घाब को भर देता है दोस्तों, तो खुश रहें. चान सही कि वक्त हुर में कि क्लिक। वक्त हुरूज वक्णों नाकन क कि दिल्क। वक्त है,